So hello everyone, stock market के अंदर कुछ हो या ना हो, मार्केट के अंदर एक चीज होना तो तय है, जो लॉस लॉस मार्केट के अंदर तो आपको डेफिनेटली होगा। और लॉस को कैसे हैंडल करना है और लॉस को किस टाइप से हैंडल करके आपको बाउंस बैक करके आगे जाना है, ये वीडियो उससे रिलेटेड है। दोस्तों मैं आप लोगों को कह दूं, मैं कंटिन्यू फाइव डे से लॉसेस किया, उसके बाद फाइनली फ्राइडे के अंदर मैंने अपने ऑलमोस्ट सारे लॉस को रिकवरी कर लिया। ये जो फाइव डे के अंदर मेरा लॉसेस हुआ ना, इस लॉसेस से मैं तीन पॉइंट सीखा और तीन पॉइंट मेरा कहीं ना कहीं गलती भी था। मैंने एक्चुअली थ्री गलती किया था और थ्री पॉइंट जिसके कारण I think Friday के मेरा लॉस रिकवरी भी हो गया। एंड आप लोगों के अंदर बहुत सारे लोग ऐसे भी है जो मार्केट के अंदर ना बहुत सारे लॉस करके बैठे। एंड प्रॉब्लम स्टार्ट कहां पर हो जाता है मालूम है? जब आपकी कैलकुलेशन को छोड़ते हुए लॉस होता है। आप लोगों ने भी देखा कि आपकी लॉस कैपेसिटी है टू थाउजेंड, अगर आपकी फोर थाउजेंड लॉस हो जाता है तो आप क्या करोगे, लॉस रिकवरी के चक्कर में और ज्यादा लॉस कर दोगे। या अगर आप continue three to four day continue losses कर रहे हो तो क्या होगा मालूम है, आपकी साइकोलॉजी डिस्टर्ब हो जाएगा और आप मार्केट के अंदर बाउंस बैक मतलब अगेन प्रॉफिट करना थोड़ा मुश्किल हो जाओगे। और आप देखना, मैंने भी इस चीज को नोटिस किया, आप लोगों के साथ होगा तो आप ये बोलना, continue three to four day loss होने के बाद ना मार्केट के अंदर आप ठीक टाइप से काम नहीं कर पाते, मतलब आपकी माइंड एक तरह का स्टिक हो जाता है, आपको सिर्फ आप अपने लॉस को रिकवरी के चक्कर में आपको और ज्यादा लॉसेस हो जाता है। तो बहुत सारे प्रॉब्लम है, बोलने जाएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, बट मैंने कुछ पॉइंट यहां पर सिलेक्शन किया है। नंबर थ्री पॉइंट जो कहीं ना कहीं मेरे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, या जो थ्री पॉइंट के कारण हम लोग बाउंस बैक इस मार्केट के अंदर कर सकते हैं। एंड नंबर थ्री पॉइंट जो मेरा कहीं ना कहीं मिस्टेक भी था, तो थ्री पॉइंट मैं आप लोगों को बताऊंगा जो आप लोगों को एड ऑन करना है, और थ्री पॉइंट जो मैं बताऊंगा जो आपको नहीं करना है, राइट। सो let's start. पहले मैं आप लोगों को दिखाऊं कौन कौन से डे और कैसे मैंने लॉसेस किया। सो, जैसे यहां पर अभी आप लोग देखोगे स्क्रीन आप लोगों के सामने देखने को मिल जा रहा है। सो, मेरा एग्जैक्ट लॉस करना स्टार्ट हुआ फाइव मई से, राइट। सो फाइव मई से अंदर मैंने क्या गलती क्या किया था, अभी आप लोग देखोगे मेरा फर्स्ट जो गलती था, गलती नहीं एक्चुअली लॉस जो मेरा स्टार्ट हुआ था वही मैं आप लोगों को कह रहा हूँ। सो फर्स्ट फाइव मई के अंदर मैंने जो यहाँ पर देखा कि मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग हुआ, राइट। सो जैसे मार्केट यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग हुआ, गैप डाउन ओपनिंग के साथ मैंने वेट किया कि मार्केट के अंदर कब एक रेजिस्टेंस ब्रेकआउट होगा, राइट। सो यहाँ पर अभी आप लोग देखो ट्रेड लेने के पीछे मेरा रीजन क्या था। मार्केट गैप डाउन खुला, सेलर लोगों को मार्केट ने एक बार मौका दिया कि भाई आओ मार्केट के और नीचे लेके आओ, बट यहाँ पर क्या हुआ, बायर कंटिन्यू मार्केट को बाय करते मार्केट को ऊपर कर दिया। एंड आप देखोगे जैसे मार्केट के अंदर ये रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हुआ, मैंने यहाँ पर पोजीशन बना लिया। That reason buyer की एक बहुत अच्छी पोटेंशियल मुझे ग्रीन बड़े कैंडल को देखने को मिला। सेलर ने यहाँ पर ट्राई किया यहाँ से मार्केट नीचे लेके आने के लिए, और बायर ने फिर रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हुआ, मैंने यहाँ पर एंट्री लिया और मेरे टारगेट करीब करीब इसी एरिया में था।
राइट। तो क्या हुआ था, आप थोड़ा ध्यान से इसको समझिए। मार्केट के अंदर ऑलरेडी जैसे मैंने पोजीशन लिया, पोजीशन लेने के साथ साथ डेढ़ सौ पॉइंट की मोमेंटम हो गया, बट मेरी जो टारगेट था ना, मेरा टारगेट थोड़ा 300 प्लस का था। तो कहीं ना कहीं आप एक पॉइंट नोटिस करना, जब भी आप मार्केट के अंदर बड़े टारगेट के लिए जा रहे हो तो आप देखना आपकी विनिंग रेट कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, मतलब विनिंग रेट थोड़ा कम हो जाएगा। ये चीज को आपको ख्याल रखना पड़ेगा। और मैं इस टाइप की ट्रेडर हूं, मैं एक मीडियम क्वांटिटी के साथ बड़े टारगेट को अचीव करना चाहता हूं। आप देखते हो यूट्यूब के अंदर बहुत सारे लोग हैं कि सौ डेढ़ सौ पॉइंट उन लोगों की टारगेट ही है, राइट, बट मेरा टारगेट थोड़ा बड़ा है। तो आपकी जो ट्रेडिंग सेटअप और माइंडसेट सबका अलग-अलग होता है। तो मेरा ट्रेडिंग सेटअप और माइंडसेट ये कहता है कि भाई भले दो एक दिन लॉस हो जाए, छोटे-छोटे चलेगा, बट मुझे जब प्रॉफिट मिले तो प्रॉफिट बड़ा आना चाहिए। तो राइट, इससे क्या होता है, दो तीन दिन जो मैंने छोटे लॉसेस किया है वो मैं एक ही झटके में रिकवरी कर सकता हूँ। मेरे माइंडसेट और सेटअप मुझे ये इंफॉर्मेशन दे रहा है। सो that reason जब इस दिन मेरे को, आ, 5 मई को मेरे को वन टाइम यहाँ पर 70,000 के अराउंड प्रॉफिट चल रहा था। यूजुअली मेरा टारगेट 1-2 लाख के करीब रहता है, तो इसीलिए मैंने टच नहीं किया, छोड़ दिया। उसके बाद क्या हुआ, मार्केट घूम के आया और मेरे को यहाँ पर हो गया लॉस। पहले मैं आपको बताऊं कैसे कैसे लॉस हुआ, then मैं आपको जो पॉइंट है वो बताऊंगा। उसके बाद फिर अगेन मार्केट ने गैप अप खुला, खुलते ही मार्केट के अंदर एक बड़े मोमेंटम यहाँ पर कहीं ना कहीं देखने को हम लोगों को मिल गया कि मार्केट फटाफट फटाफट ग्रीन कैंडल ग्रीन कैंडल बना रहा है। बनाने के बाद मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ पर स्ट्रगल कर रहा है, एक रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहा है, कंटिन्यू बायर यहाँ पर मार्केट को ऊपर लेके आने की कोशिश कर रहा है, बट बायर मार्केट को ऊपर नहीं लेके आ पा रहा है। और एक पॉइंट था यहाँ पर मुझे मार्केट के अंदर इस दिन बाय करने के लिए, आप देखोगे यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट क्रिएट हुआ था lower high pattern, right. Lower high pattern का मतलब आप इस चीज को समझो, लोअर हाई पैटर्न का मतलब यहाँ पर ये हो जाता है मार्केट के अंदर रेजिस्टेंस को यहाँ पर टच किया, टच करने के बाद सेलर ने यहाँ पर लो लगाया, राइट, इतना तक लेके आया। सेकेंड टाइम फिर बायर ने मार्केट को ऊपर कर दिया, फिर सेलर ने मार्केट को नीचे कर दिया। बट यहाँ पर पॉइंट है, अगर इसको मैं एक नेम दे देता हूँ, इसे नंबर 1 लो और इसे नंबर 2 लो, तो अब एक चीज को नोटिस करो, नंबर 1 जो लो है, नंबर 2 जो लो है, नंबर 1 के नीचे नहीं आ पा रहा है, मतलब सेलर धीरे धीरे गायब हो जा रहा है, सेलर की पावर कम हो जा रहा है, राइट। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद फिर यहाँ पर एक लो बनाया, इस लो के नीचे इस लो नहीं आ पाया। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, कंटिन्यू लोअर हाई पैटर्न बन रहा है और ये मैसेज दे रहा है कि मार्केट के अंदर सेलर कहीं ना कहीं धीरे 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 गायब हो जा रहा है और बायर और ज्यादा एक्टिव हो रहा है। तो यहाँ पर मैं बहुत ही ज्यादा एक्टिव हो गया और मेरी इंटेंशन क्या था, जैसे मार्केट के अंदर रेजिस्टेंस ब्रेकआउट होगा ये वाला एरिया मैं मार्केट के अंदर बाय कर लूंगा, राइट। सो रेजिस्टेंस ब्रेकआउट होने के साथ मैंने यहाँ पर बाय किया, मुझे मार्केट के अंदर फिर मूव आया, बीस तीस हजार की यहाँ पर करीब मुझे प्रॉफिट आया। अगेन मेरा टारगेट थोड़ा बड़ा होता है 200-300 पॉइंट के करीब। सो that reason market यहाँ पर फिर नीचे आ गया, मेरा यहाँ पर लॉसेस हुआ। देखो मैंने यहाँ पर सिस्टम फॉलो किया, मैंने प्राइस एक्शन रूल्स फॉलो किया, मैंने यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर किसी भी ने एंट्री नहीं लिया। जैसे रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हुआ उसके बाद ही मेरा एंट्री लिया। तो मैंने रूल सिस्टम फॉलो करने के बाद ही यहाँ पर मेरा लॉस हुआ, मैंने अपने लॉस को एक्सेप्ट कर लिया, मंडे था।
उसके बाद वाले डे आ जाते हैं हम लोगों को नाइन में। नाइन में के अंदर सेम वही होता है, मार्केट खुलता है, खुलने के बाद मुझे यहाँ पर देखने को मिलता है कि मार्केट ओपन होते ही सेलर लोगों ने मार्केट को सेल करना स्टार्ट किया हेवी क्वांटिटी से। अभी बोलोगे सर हेवी क्वांटिटी से कैसे? आप देखोगे 10 मिनट टाइम फ्रेम में दो ग्रेड बड़े बड़े कैंडल बना दिया, जिसको समझ में आ रहा है कि मार्केट के अंदर हेवी सेलिंग चल रहा है और सेलर की एसएल कहां पर है, इसी एरिया पे सेलर का एसएल है। मेरी व्यू और मेरी जो इंटेंशन क्या था, जैसे रेजिस्टेंस टूटेगा इसका मतलब क्या है, सेलर की जो एसएल हिट होगा, सेलर की एसएल हिट हो जाएगा तो सेलर बायर के अंदर कन्वर्ट होगा। रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हो रहा है, इस, इसका मतलब ये हो जा रहा है बहुत सारे बायर मार्केट के अंदर भी वेट कर रहे हैं, जो बायर है मार्केट के अंदर के रेजिस्टेंस ब्रेक करेगा तो मैं पोजीशन बना लूंगा। सेलर का एसएल हिट हो गया, न्यू फ्रेश बायर मार्केट के अंदर एंट्री कर गया। इस चीज को देखते हुए, इस चीज को समझते मैंने यहाँ पर एंट्री लिया, फिर अगेन थोड़ा मोमेंटम किया, थोड़ा प्रॉफिट दिखाया, फिर अगेन मार्केट घूम के नीचे आया, मेरा यहाँ पर अच्छा खासा लॉस मार्केट के अंदर देखने को मिला। ओके, उसके बाद आज आया है ये वाला डे मार्केट के अंदर टेन में। टेन में के अंदर क्या हुआ, मार्केट ओपन होते एकदम यहाँ पर ओपन होते मार्केट के अंदर पैनिक सेलिंग चालू स्टार्ट हो गया। पैनिक सेलिंग किसे कहते हैं, जिसका मतलब है मतलब मार्केट के अंदर कंटिन्यू सेलिंग आ रहा है विदाउट एनी बाउंस बैक। मतलब अब देखो चार्ट के अंदर स्ट्रेट वे सेलिंग हो रहा है। मार्केट सेलिंग कैसे होता है, ऐसे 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 बाउंस बैक करते हुए, तो यहाँ पर बाउंस बैक नहीं हो रहा है। तो कंटिन्यू जब सेलिंग मैंने देखा तो मैंने यहाँ पर कहीं ना कहीं अपने जब मार्केट ग्रीन एक अपॉर्चुनिटी मिला कि भाई यहाँ पर मुझे एंट्री ले आने को मौका मिल सकता है, मार्केट यहाँ पर एक कैंडल बना के ग्रीन कैंडल आया तो अभी हो सकता है यहाँ पर थोड़ा ऊपर आके बाउंस बैक लेके फिर नीचे आएगा। इसी इंटेंशन से मैंने यहाँ पर एक पोजीशन लिया और अगेन कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पर हो गया लॉस। यहाँ पर एक मिस्टेक किया था, मैं आप लोगों को बताऊंगा जब मैं मिस्टेक आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। यहाँ पर एक मिस्टेक था वो आपको याद रखना पड़ेगा, मैं आपको बताऊंगा मिस्टेक क्या, पहले मैं आपको बताऊं क्या हुआ था पिक्चर। उसके बाद फिर आ गया, फिर मार्केट ओपन हुआ, हेवी सेलिंग हुआ, यहाँ पर मार्केट को अगेन एक सपोर्ट मिला, बायर एक्टिव हुआ, रेजिस्टेंस ब्रेकआउट किया, फिर मैंने यहाँ पर पोजीशन लिया और फिर इस दिन ही मुझे एक्सपायरी डे था, मुझे मिला लॉस, करीब एट्टी नाइन्टी थाउजेंड के अराउंड मुझे यहाँ पर लॉस हो गया। उसके बाद फाइनली, फाइनली यहाँ पर ट्वेल्व में मतलब फ्राइडे के अंदर क्या हुआ, फ्राइडे के अंदर फाइनली हम लोगों ने यहाँ पर फिर एक पोजीशन देखा, market gap down almost open हुआ, होने के साथ मार्केट के अंदर यहाँ पर एक हेवी सेलिंग देखने को मिला, मार्केट नीचे आया, फिर मार्केट ऊपर आया, यहाँ पर जितने भी सारे सेलर थे सारे सेलर की ये सेल कहीं ना कहीं मार्केट हिट किया, यहाँ से नया बायर मार्केट के अंदर एंट्री हुआ और जैसे रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हुआ, जो फ्रेश बायर था जो वेट कर रहे थे कि मार्केट के अंदर कब कोई रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हो मैं काम काज करूं लाइक ए मी, तो इस टाइप की मेरे टाइप की बहुत सारे ट्रेडर मार्केट के अंदर एंट्री हो गया। एक तो हुआ यहाँ पर एसएल हिट सेलर का, दूसरा पॉइंट यहाँ से न्यू बायर कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर एंट्री कर रहे, राइट। तीसरा पॉइंट यहाँ पर फ्रेश बायर मार्केट के अंदर एंट्री कर रहे जो वेट कर रहे थे कब रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हो मैं बाय करूं, जैसे मैं भी कर रहा था।
राइट। तो ये पिक्चर हुआ था, मैंने यहाँ पर पोजीशन बनाया, मार्केट के अंदर एक बहुत बेहतरीन प्रॉफिट देखने को मिला और सारे प्रॉफिट जो मैंने पिछले फाइव डे के अंदर किया, ऑलमोस्ट सारे प्रॉफिट, सारे लॉसेस जो था वो कहीं ना कहीं प्रॉफिट के अंदर ऑलमोस्ट हम लोगों ने कंट्रोल कर लिया। बिकॉज मैंने जो सिस्टम है, मेरा जो लॉस होता है, मैं एवरेज ही लॉसेस किया है, किसी दिन फिफ्टी थाउजेंड, किसी दिन सेवेंटी, किसी दिन एट्टी, मतलब एक लाख के ऊपर मैं जाने नहीं दिया अपने लॉसेस को। और जब प्रॉफिट हुआ अराउंड थ्री लाख के करीब, राइट, तो one is to two, one is to three रखता हूँ, बिकॉज मेरा इंटेंशन है कि मैं मार्केट के अंदर क्या करूं, बड़ा प्रॉफिट लूं छोटे एसएल के साथ। बट अगर ये ना करते हुए मैं अगर ये करता कि मार्केट के अंदर एक मीडियम साइज प्रॉफिट, मतलब मैं सौ रुपये के जो बाकी बहुत सारे लोग आप देखते हो करते हैं, बहुत क्वांटिटी को यूज कर देते और क्या करते, सौ, सौ पॉइंट अराउंड ले लेते प्रॉफिट और उसके सामने बीस तीस पॉइंट के अराउंड ऐसे रख के मार्केट के अंदर काम करते, ये भी सही है। सबका अपना अपना माइंडसेट है, आप जिस माइंडसेट है, जो ट्रेड आपको सूटेबल लगता है, जो आपको सही लगता है, समझ में आता है, वो आपके लिए सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट इसमें विनिंग रेट ज्यादा होता है, बट आप एक एवरेज प्रॉफिट के अंदर रहते हो, कोई हाई फाई प्रॉफिट या बड़ा प्रॉफिट आप नहीं देख सकते हो, बट आप क्वांटिटी बड़ा करके उस चीज को भी मैनेज कर लेते हो, राइट। बट मैं क्वांटिटी को मीडियम करके उस सेम जो बड़े मोमेंटम को मैं कैच करने की कोशिश करता हूँ। इससे प्रॉब्लम भी है कि आप मार्केट के अंदर जो आपकी स्ट्रेटजी की विनिंग रेट है वो थोड़ा कम हो जाता है, बट ओवरऑल आपका प्रॉफिट होता है, राइट। आप मान के चलो ऐसा होगा कि आप तीन दिन काम किए, दो दिन आपका लॉसेस हो गया, एक दिन में सारा लॉस रिकवरी। बट अगर आप छोटे लॉस पॉइंट के साथ काम करोगे तो क्या होगा, तीन दिन में हो सकता है एक दिन आपका ऐसे लीड होगा, दो दिन आप प्रॉफिट में रहोगे। तो एवरेज घुमा फिरा के दोनों की रिजल्ट आप देखोगे प्लस माइनस करके सेम ही है, बट वो डिपेंड करता है आपकी माइंडसेट क्या है क्या नहीं है उसके ऊपर, राइट। उसके ऊपर मैं अभी बात नहीं कर रहा हूँ, वो किसी एक दिन बात करेंगे। ओके, सो अभी मेरा मिस्टेक, क्या मैंने मिस्टेक किया था मैं आप लोगों को फर्स्ट बताऊं। देखो मेरा फर्स्ट मिस्टेक एक तरह का प्राइस एक्शन से रिलेटेड। देखो मैंने टाइम फ्रेम यहाँ पर चेंज कर दिया था। मैंने एक चीज को आप देखोगे सिर्फ इस वाले डे को मैं दिखाता हूँ, दस मई को। आप देखो मैंने यहाँ पर दो चार्ट आपके लिए मैं रेडी कर रहा हूँ, दो चार्ट। मुझे यहाँ पर इस चीज को समझाने के लिए दो चार्ट की जरूरत है, दो bank nifty की चार्ट होना चाहिए। सो, दो मैं bank nifty की चार्ट ले लेता हूँ एंड दो bank nifty की चार्ट के अंदर सिर्फ मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर दस मई की जो प्रॉब्लम है, ये आप इसका दस मिनट टाइम फ्रेम और इसका भी फाइव मिनट। अभी आप लोग देखते हो मैंने ना कुछ टाइम पहले मैं अपने अपने टाइम फ्रेम को ना शिफ्टिंग किया था, मतलब टाइम फ्रेम को मैं थोड़ा चेंज कर दिया था। मैं एक्चुअली दस मिनट में काम करता था, बट मैंने फाइव मिनट किया कि मुझे अच्छा एंट्री मिल जाए। मैं देख रहा था कि कुछ टाइम से दस मिनट के अंदर मैं एंट्री करने जा रहा हूँ, कुछ पॉइंट कम ज्यादा हो रहा हो, मतलब पहले एंट्री होना चाहिए, मान के चलो मेरा एंट्री होना चाहिए था दस रुपए में, बट टाइम फ्रेम ज्यादा होने के कारण वो एंट्री हो रहा था तेरह चौदह में, तो इसलिए मैंने टाइम फ्रेम को छोटा कर दिया था। तो छोटा कर दिया था, बट मेरा एक सिस्टम है, मेरा एक लॉजिक है, अगर continue one two three four five red candle या फाइव ग्रीन कैंडल बने, वहां से मैं सेलिंग नहीं, मैं वहां पर एक रिवर्सल पैटर्न फाइंड करता हूं। बिकॉज यहां पर क्या हो रहा है, कंटिन्यू जब मार्केट के अंदर सेल होता है ना, तब मार्केट के अंदर एक प्रॉफिट बुकिंग आता है। उसके बाद अगर नीचे आना है तो नीचे आएगा, उसके बाद ऊपर आना है तो ऊपर आएगा। ये मेरा कहना कि एक सिस्टम था, मेरा रूल्स था। बट मैं जब फाइव मिनट में काम कर रहा था, मैंने देखा यहाँ पर कुछ कैंडल बना, यहाँ पर मार्केट के अंदर ग्रीन बना, फिर सपोर्ट ब्रेक करना, चलो यहाँ पर ट्रेड ले लेते, मेरा ये थिंकिंग था। बट मैंने यहाँ पर मिस्टेक ये कर दिया था, मैंने 10 मिनट टाइम फ्रेम, एक्चुअल मेरा जो रूल्स है, मैं 10 मिनट टाइम फ्रेम में मार्केट को समझता हूँ, 5 मिनट में एंट्री एग्जिट करता हूँ। बट उस दिन मैंने जल्दबाजी में थोड़ा गलती कर दिया था, 5 मिनट में एनालाइज किया था और एनालाइज किया था, मैंने देखा चलो यहाँ पर तो मार्केट आया, एक ग्रीन भी बना, सपोर्ट ब्रेक करा तो एंट्री ले सकते। बट 10 मिनट टाइम फ्रेम में ग्रीन बना यहाँ पर और ये सपोर्ट ब्रेक करते तो यहाँ पर मैं लेता, बट 10 मिनट के चक्कर में मैंने यहाँ पर ले लिया। तो ये मेरा एक तरह का मिस्टेक था जो मैंने कुछ सिस्टम में अपने अपने खुद के लिए बनाया था, बट टाइम कैंडलस्टिक 10 मिनट था, मैं 5 मिनट में कंफ्यूज हो गया। ये मैंने एक माइनर मिस्टेक था जिसके कारण मुझे लॉस देखने को मिला। बाद में जाकर मैं उस चीज को चेक किया, राइट। ये तो मैंने आपको एक प्राइस एक्शन से रिलेटेड जो मिस्टेक था मैंने आप लोगों को बता दिया। मेन मिस्टेक और क्या था, मैं ना मार्केट के अंदर जो मैंने अपने स्ट्रेटजी में मेरा काम करने के तरीका मैं आप लोगों को बताऊं, मैं फर्स्ट प्राइस एक्शन देखता हूं जो मेरा एंट्री एग्जिट लेने के लिए मदद करता हूं। मैं मार्केट की सेंटीमेंट को बहुत अच्छी तरीके से देखने की कोशिश करता हूं। तो मार्केट की सेंटीमेंट चेकआउट करने के लिए मैंने कुछ सिस्टम बना के रखा था जो एक साल पुराना था, सच बोल रहा हूं, और एक साल पुराना सिस्टम था, उसी को लेके मैं काम कर रहा था और बहुत अच्छा रिजल्ट भी आ रहा था। बट मैंने देखा, मैंने जब अभी तो समझ में आया मेरे को कि मेरा जो एक साल वाला सिस्टम सेंटीमेंट चेक करने वाला, वो सिस्टम के अंदर बहुत सारे ऐसे चीज थे जो मुझे चेंज करना चाहिए था। बहुत सारे ऐसे नया नया चीज मार्केट के अंदर आया है या नया नहीं है, मार्केट अपने आप को चेंज कर रहा है डायनामिक तरीके से, बट वो मैंने चेंज नहीं कर पा रहा था या मैंने चेंज नहीं किया था। उसके कारण कहना है कि मेरा एक फाइव डे कंटिन्यू से लॉस हो, वो एक कारण है। थ्री का पॉइंट के अंदर ये भी एक रीजन है। नंबर थ्री पॉइंट मेरा खुद का पर, नंबर थ्री पॉइंट मैं आपको बताता हूँ सिस्टम फाइव फर्स्ट और आपको बताऊंगा, आपको समझ में आएगा। देखो नंबर वन पॉइंट आप लोगों को समझ में आया कि मैं अपने सेंटीमेंट जो मैं एनालाइज करता था उसको मैं कहीं ना कहीं अपडेट नहीं किया था, ये मेरा फर्स्ट मिस्टेक था, मैंने एक्चुअली यहां पर लिखा है। और सेकेंड मिस्टेक था, मैं ना चार्ट रीडिंग में टाइमिंग नहीं दे रहा था। मैं मार्केट के अंदर बहुत सारे नया नया काम के अंदर बिजी हो गया था, मैं थोड़ा कुछ ट्रेडिंग साइकोलॉजी के ऊपर काम कर रहा था, कुछ रूल्स मैं बना रहा था, कुछ सिस्टम में बना रहा था, मैं प्लानिंग कर रहा था कि अपने क्वांटिटी को इंक्रीज करूं, ये वो, ये सारे काम के कारण या ये सारे चीजों के ऊपर फोकस के कारण जो मार्केट के अंदर मैंने एक रूल्स बनाए या मेरे जो सिस्टम है कि मैं डेली कुछ टाइम चार्ट के ऊपर बिताऊं, चार्ट कैसे मूव हो रहा है, कैसा क्या कर रहा है, bank nifty अभी कैसे मूव कर रहा है, कैसे मार्केट चल रहा है, सिर्फ ओनली फॉर चार्ट, वहां पर कोई प्राइस एक्शन नहीं, कुछ भी नहीं। मैं सिर्फ ऐसे ऐसे रैंडम चार्ट कैसे मूव कर रहा है, रेजिस्टेंस ब्रेकआउट के टाइम मार्केट कैसे रिएक्ट कर रहा है, सपोर्ट ब्रेकडाउन के टाइम कैसे रिएक्ट कर रहा है, राइट, मार्केट किस टाइप से मूव कर रहा है, वन आवर टाइम फ्रेम में मार्केट क्या है, वन डे टाइम फ्रेम में मार्केट क्या है, कि जो चार्ट रीडिंग होता है तो चार्ट रीडिंग के अंदर मैं टाइमिंग नहीं दे रहा था, मैं totally market psychology, mentality, loss कैसे कम करे, छोटा एसएल कैसे ले, टारगेट को कैसे आगे पीछे करे, ये ट्रायलिंग एसएल, ये सारी चीजों के ऊपर इतना बिजी हो गया था, मैं चार्ट रीडिंग की टाइमिंग नहीं मिल रहा था। इसके कारण मार्केट अपने आप को चेंज कर रहा है, ये मैं कहीं ना कहीं आइडेंटिटी नहीं कर पाया रहा था। नंबर थ्री पॉइंट यहां पर जो था, मार्केट इज डायनामिक। जैसे मैं कह रहा था मार्केट इज डायनामिक। डायनामिक का मतलब क्या है कि मान के चलो राइट नाउ मार्केट अभी एक ढंग से चल रहा है, मार्केट मान के चलो एक स्टाइल में अभी चल रहा है, कुछ साल कुछ महीने के बाद मार्केट अपने चलने के तरीका चेंज कर देंगे। जैसे आप लोग भी देखते हो मार्केट के अंदर, अभी नॉर्मल मार्केट के अंदर जो टी शर्ट हम लोग पहनते हैं, जो हम लोगों की स्टाइल है, जो भी हम लोग अभी पहन रहे हैं, वो कितना जल्दी चेंज हो जा रहा है, राइट। मोबाइल फोन, जैसे हम लोगों की मोबाइल फोन है, मोबाइल फोन भी कितना जल्दी चेंज होता है, नहीं अभी मान के चलो एप्पल 11, 12, 13, 14, इसके अंदर कुछ नया फीचर्स है, उसके अंदर कुछ नया फीचर्स है। इसी तरह मार्केट के अंदर भी यही होता है कि मार्केट अपने आप को कुछ चेंज करता रहता है, कुछ माइनर चेंज करता रहता है, मार्केट इज डायनामिक। तो ये तीन पॉइंट कहीं ना कहीं मेरे लिए मिस हो गया था। फर्स्ट, मैं मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं अपडेट नहीं कर रहा था अपने सेंटीमेंट वाले स्ट्रेटजी, रूल, सिस्टम को स्ट्रेटजी वाइज। और नंबर टू पॉइंट, मैं कहीं ना कहीं चार्ट रीडिंग में टाइमिंग नहीं रहा था। नंबर थ्री, मार्केट डायनामिक अपने आप को बहुत जल्दी चेंज करता था, बट उस चीज के ऊपर मैंने ध्यान नहीं दिया। तीन मेन रीजन था, ये कहीं ना कहीं मेरा लॉस होने का तीन रीजन का एक कारण है। नंबर थ्री पॉइंट मैं आपको बताऊंगा कि जिसके कारण कहीं ना कहीं हम लोगों को बाउंस बैक करने के लिए स्ट्रेटजी वाइज बहुत मदद किया, बहुत हम लोगों को वहां पर ये किया। तो फर्स्ट मैं आपको यहां पर बताऊंगा, नंबर वन है स्टिक रूल्स। मैं अपने रूल्स के अंदर बहुत ज्यादा स्टिक था, ये कहीं ना कहीं मेरा एक प्लस पॉइंट था। मैं आपको बताऊंगा कैसे स्टिक था। देखो, मैंने इस दिन जो काम किया था bank nifty के अंदर, मेरे जो एंट्री पॉइंट थे रेजिस्टेंस ब्रेकआउट के ऊपर, मैंने यहाँ पर रेजिस्टेंस ब्रेकआउट के ऊपर काम किया था, मेरा पोजीशन लगभग यहाँ पर बन गया था। ट्राई टू अंडरस्टैंड, यहाँ पर आप ध्यान देके अभी आप समझिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बता रहा हूँ। मार्केट के अंदर ये रेजिस्टेंस ब्रेकआउट किया, रेजिस्टेंस ब्रेकआउट के बाद मैंने यहाँ पर पोजीशन ले लिया। जैसे पोजीशन लिया, मार्केट यहाँ से कहीं ना कहीं ऊपर आ गया और मेरा यहाँ पर अराउंड फिफ्टी थाउजेंड की अराउंड प्रॉफिट आ रहा था। आप इस चीज को समझो, बिकॉज ये गलती ऑलमोस्ट हम लोग सभी करते हैं आई थिंक, और इसके कारण ही मार्केट के अंदर हम लोग बाउंस बैक नहीं कर पाते, या इसके कारण हम लॉस को रिकवरी नहीं कर पाते, या इस चीज को इग्नोरेंस के कारण मार्केट के अंदर हम लोग टिक नहीं पाते, या प्रॉफिटेबल ट्रेडर ना बनने का एक बहुत बड़ा कारण है, रीजन है, राइट। तो आप समझिए इसको क्या हुआ था, रेजिस्टेंस ब्रेकआउट के साथ फिफ्टी थाउजेंड मेरा प्रॉफिट दिखाना स्टार्ट हो गया था। बट ट्राई टू अंडरस्टैंड, यहां पर मेरे माइंड में ये नहीं आ रहा था यार फाइव डे से मैं कंटिन्यू प्रॉफिट लॉस कर रहा हूं, चलो पचास हजार मिल रहा है इसको लेके भाग जाते, नहीं तो ये भी हाथ से चला जाएगा। आप लोग या मैं पहले पहले यही गलती करता था कि कंटिन्यू थ्री डे या अभी भी थोड़ा बहुत हो जाता है, कंटिन्यू थ्री डे या अच्छा कंटिन्यू थ्री डे या फोर्थ डे लॉस करने के बाद जब नंबर फाइव या नंबर सिक्स डे मेरे को प्रॉफिट दिखाना स्टार्ट करता है, हम लोग क्या करते हैं, स्मॉल प्रॉफिट लेके चले जाते हैं। बट ये आप करोगे ना तो पीछे लॉस को आप कैसे रिकवरी करोगे, आप कैसे बिजनेस करोगे, कैसे आप ट्रेडिंग करोगे। अगर कंटिन्यू 3 टू 4 डे लॉस करने के बाद नंबर 6 या नंबर 5 डे में थोड़ा प्रॉफिट दिखाएगा ना, अकॉर्डिंग टू ट्रेडिंग साइकोलॉजी हम लोग डर के मारे गायब हो जाएंगे, अरे यार ये प्रॉफिट भी हाथ से जा सकता है, बिकॉज पिछले 5-6 दिन से मेरा लॉसेस हो रहा है, जो मिल रहा है लेके निकलो। ये एक बहुत बड़ा गलती है। इसके कारण क्या होता है, देखो आप कंटिन्यू 5 डे 6 डे लॉस कर रहे हो और अगर आप सिस्टम को फॉलो कर रहे हो तो मोस्ट ऑफ द चांस है नंबर 7 एंड नंबर 8 डे में या जिस दिन आपका प्रॉफिट हो बड़ा होगा। ये कहने की ख्याल रखने प्लस पॉइंट है, मैंने इस मार्केट के अंदर सीखा समझा है, तो ये मेरे दिमाग के अंदर, तो मैंने 50,000 छोटे प्रॉफिट के साथ मैं समझौता नहीं किया। सिर्फ यही नहीं, मेरा जो फर्स्ट प्रॉफिट लॉस होना मेरा स्टार्ट हुआ था फ्राइडे के अंदर, इस दिन ही मैंने छोटे प्रॉफिट के कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। मेरा सिस्टम बड़ा प्रॉफिट है तो यहाँ पर एंट्री लेने के साथ मेरे को यहाँ पर 70,000 के अराउंड लॉस दिखा रहा था। इस दिन भी मैंने यहाँ पर क्या किया नहीं था, प्रॉफिट को बुक नहीं किया था। तो ये रूल्स मेरे स्टार्टिंग जिससे मेरा लॉस स्टार्ट हुआ और जब से मतलब नंबर 6 डे से तब से मैंने स्टिक रहा। तो मैंने बोला चलो 6 डे लॉस होगा होगा देखा जाएगा, बट मैं अपने रूल्स और सिस्टम को छोड़ूंगा नहीं जो मैंने अपने लिए बनाया। और मैं ट्रेडिंग मार्केट के ऊपर नहीं करता हूं, मैं अपने रूल्स और मैं सिस्टम के ऊपर करता हूं। तो ये चीज मैंने दिमाग के अंदर रखा। उसके बाद क्या हुआ, नंबर 2 पॉइंट मार्केट घूम के नीचे आया। नीचे आने का मतलब क्या है, अरे यार फिर मेरा यहाँ पर 10,000 लॉस हो रहा, आज फिर मार्केट के अंदर मेरा लॉस हो रहा, चलो भाई लॉस छोटा लेके चले जाते हैं, नहीं तो ये लॉस भी 1 लाख या 70,000, 80,000, 90,000 के अंदर कवर हो सकता है। ये चीज कहने के दिमाग के अंदर आता है, सबके अंदर आता है। तो छोटे लॉस के अंदर जैसे वो लॉस बुक करेगा मार्केट ऊपर चला जाएगा। तो आप बोलोगे सर यार मैं जब लॉस बुक करता हूं ना तभी मार्केट ऊपर आता है। एक्चुअली ये नहीं है, एक्चुअली आप अपने रूल्स एंड सिस्टम के अंदर आई थिंक स्टिक नहीं हो, तो ये कहना कि प्रॉब्लम होता है। तो मैं अपने रूल्स एंड सिस्टम के अंदर स्टिक रहा, दैट रीजन मुझे अच्छा रिजल्ट यहां पर देखने को मिला। नंबर 2 पॉइंट, नंबर 2 पॉइंट यहां पर आपको control your fear and greed. Fear and greed को आपको कंट्रोल करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फियर एंड ग्रीड, अभी आपको ग्रीड आएगा जब मार्केट के अंदर आपको 50,000 प्रॉफिट दिखेगा ना, यहाँ पर आपके अंदर ग्रीड आएगा। जो मैं बोल रहा था ना यार ये बहुत अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है, 4-5 दिन से मेरा लॉस हो रहा है, चलो भाई इसको लेके निकल जाओ। तो मैंने अपने ग्रीड को यहां पर कंट्रोल किया। फियर, फियर यहां पर था, क्या था फियर? फियर यहां पर था भाई, यहां पर मेरे को 10,000 की अराउंड लॉसेस चल रहा है, फिर ये लॉस बढ़ के क्या होगा और लॉस के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, भाई 10,000 लॉस लेके निकल। तो यहां पर फियर ग्रीड था और यहां पर फियर था, दोनों को कहने कि हम लोगों ने कंट्रोल कर लिया। तो फियर एंड ग्रीड को कंट्रोल करना मेरा नंबर 2 पॉइंट था। नंबर 3 पॉइंट था, ये मेरा खुद का पर्सनल है, ये आप लोग अपने हिसाब से आप लगा सकते हो।
एक प्रेशर, अदर्स प्रेशर, प्रेशर का मतलब क्या है, मैं यूट्यूबर हूं और मैं यूट्यूब के अंदर वीडियो बनाता हूं, इवन मैं अपने कोर्स प्रोडक्ट को सेल भी करता हूं। ट्राई टू अंडरस्टैंड, मैं अपनी पर्सनल बात कह रहा हूं, मैं अपने प्रोडक्ट को सेल करता हूं। अगर मैं कंटिन्यू लॉस करूंगा तो मेरे तो सब्सक्राइबर या मेरे जो स्टूडेंट है वो तो भाई बोलेंगे भाई आप लॉस कर रहे हो, क्या है क्या नहीं है, सवाल करेंगे। तो जब मेरा यहाँ पर प्रॉफिट चल रहा था, मेरे दिमाग के अंदर वन टाइम ये भी आया था कि भाई फिफ्टी थाउजेंड प्रॉफिट लेके निकालो और लोगों को बोल देंगे देखो मैंने आज प्रॉफिट कर लिया। बट मैंने उस चीज को भी इग्नोर किया। मेरे यहाँ पर मेन बिजनेस है ट्रेडिंग, राइट। मैंने कुछ अदर चीजों के ऊपर मैंने फोकस नहीं किया, जो होगा देखा जाएगा, मैं अपने रूल्स एंड सिस्टम के ऊपर काम कर सकता हूं, अदर्स प्रेशर को मैं नहीं लूंगा दिमाग के अंदर। आप लोगों के लिए अदर्स प्रेशर कुछ अलग-अलग होगा। आप लोगों की हो सकता है भाई कुछ दोस्त पूछेंगे क्या हुआ आज, या कुछ खर्चा निकालना है मार्केट से जो फैमिली में, या कुछ कहां पर उसको यूज करना है, यूटिलाइज करना है, उसका एक प्रेशर है। तो ये सारे प्रेशर को कहीं ना कहीं कंट्रोल करना पड़ेगा। मेरे प्रेशर मैंने आपको बता दिया, आप लोगों की प्रेशर अलग हो सकता है। आप लोगों की प्रेशर ये हो सकता है कि भाई आज कुछ यहाँ से तो मेरा खर्चा निकलना था, या इस मंथली में मुझ मुझे ई एम आई पेमेंट करना है, ऐसा कुछ हो सकता है। तो ये सारे चीजों के ऊपर आपको दिमाग में नहीं लेना है। ये सारे चीजें अगर आप अपने दिमाग के अंदर लोगे तो आप ट्रेडिंग रूल्स एंड डिसिप्लिन के साथ स्टिक कैसे रहोगे। तो ओवरऑल ये पिक्चर था, थ्री पॉइंट आप लोगों को मैंने बताया प्लस एंड थ्री पॉइंट मैंने आप लोगों को बताया नेगेटिव। आप वीडियो के घुमा फिरा के देखना, बहुत जबरदस्त नॉलेज आज इस वीडियो के अंदर आप लोगों को शेयर मैंने किया, आप लोगों को समझाया, सिखाने की बहुत कोशिश की, और आई थिंक आप लोगों ने भी इस वीडियो से बहुत जबरदस्त चीज सीखा समझा होगा, राइट। तो इसके कारण मेरा कुछ यहाँ पर सिस्टमेटिक लॉसेस भी हुआ और मैंने कुछ सीखा भी। और एक्चुअली क्या है ना दोस्तों, मार्केट के अंदर लॉस आपको ट्रेडर बनाने के लिए जो सीढ़ी है ना वो एक एक करके ऊपर लेके आता है। लॉस से सीखो, समझो, यूटिलाइज करो कि आपने लॉस कैसे हुआ, क्यों हुआ, आपका प्लस पॉइंट क्या है, आपका नेगेटिव पॉइंट क्या है, जो मैंने यहाँ पर किया और आप लोगों के साथ भी शेयर किया। और आई थिंक यहाँ से भी आप लोग बहुत सारे चीज सीख पाए हो, समझ पाए हो। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना, एक प्यारे से कमेंट करना, बिकॉज फाइव डेज से लॉसेस हुआ है, मुझे थोड़ा बहुत अच्छा लगे। Okay, so thank you so much for watching this video.